नमस्कार दोस्तों। दोस्तों REET परीक्षा 25 अप्रैल को होने वाली है और इसी को लेकर हम संपूर्ण चर्चा इस वीडियो के माध्यम से करेंगे। आप अंत तक मेरे साथ इस वीडियो को जरूर देखें दोस्तों। दोस्तों REET परीक्षा के अंदर है उनको बनाने की कवायद है वो तेज कर दी गई है दोस्तों। जो बोर्ड के अध्यक्ष है, बीएसईआर बोर्ड के अध्यक्ष है, उन्होंने साफ संकेत किया है कि परीक्षा के अंदर है उनके बनाने की कवायद है वो तेज हो गई है। दूसरी बात करेंगे कि REET के अंदर साढ़े सोलह लाख अभ्यर्थी है जो इस बार शामिल होने वाले हैं। इसी के साथ हम चर्चा करेंगे कि लेवल फर्स्ट और लेवल सेकंड से कितने कितने अभ्यर्थी है जो REET परीक्षा देंगे। तीसरी बात तो है दोस्तों कि 25 अप्रैल को REET परीक्षा आयोजित होगी या नहीं होगी। आप सभी के ये असमंजस बना हुआ है कि महावीर जयंती है 25 अप्रैल को और इस दिन REET परीक्षा कैसे करवाई जा सकती है। तो इन्हीं तीन बातों को लेकर इस संपूर्ण वीडियो के माध्यम से आपके सामने तथ्यों के साथ में न्यूज़ रखूंगा दोस्तों। आप वीडियो को जरूर अंत तक देखते रहे। आप सभी का मैं स्वागत करता हूं YouTube channel Kuchaman online classes पर। दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और एक बार सभी मित्रों के पास शेयर करने का जरूर प्रयास करें। चलते हैं दोस्तों, सबसे पहले आपके लिए एक महत्वपूर्ण सूचना दोस्तों मैं ये दे देता हूं कि reet 2021 के सभी विषयों की टॉपिक के अनुसार प्रश्नों को प्राप्त करने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर सकते हो। दोस्तों प्रतिदिन यहाँ पर आपको जो है क्वेश्चन मिलेंगे दोस्तों, वो हर विषय के टॉपिक वाइज इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, वो प्रतिदिन यहाँ पर मिलते हैं। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और उन क्वेश्चनों को एक बार आप जरूर देखें दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे ये क्वेश्चन एग्जाम के अंदर, इनसे आपको बहुत सारे क्वेश्चन है जो मिलेंगे दोस्तों। तो सभी मित्र है जो जुड़े हुए हैं या अब पहली बार जो वीडियो पर आए हैं या चैनल पर आए हैं, वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और प्रतिदिन जो वीडियो आते हैं क्वेश्चनों के वो आप जरूर अटेंड करें दोस्तों। चलते हैं दोस्तों आगे न्यूज़ की ओर। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं दोस्तों कि REET परीक्षा के अंदर है वो बनाए जाने की कवायद को लेकर। दोस्तों आज ही की न्यूज़ है जो मैं आपके सामने रख रहा हूं। केंद्र फाइनल करने की कवायद। दोस्तों यहाँ पे देखिए न्यूज है आपके सामने रख रहा हूं मैं, केंद्र फाइनल करने की कवायद। बोर्ड अध्यक्ष डॉक्टर जारौली ने कहा है कि अब परीक्षा अब बोर्ड इस परीक्षा के लिए परीक्षा केंद्रों के गठन की प्रक्रिया पूर्ण शुरू करेगा। पूरे प्रदेश में इस परीक्षा का आयोजन किया जाएगा। इसे देखते हुए प्रत्येक जिले में परीक्षा केंद्रों का निर्धारण किया जाएगा। जयपुर में सर्वाधिक, अजमेर जोधपुर में भी परीक्षा केंद्रों की संख्या अधिक रहने की संभावना है दोस्तों। तो दोस्तों आप सभी को यहाँ पे सूचना मिल गई होगी कि REET के अंदर जो परीक्षा के अंदर है दोस्तों वो जल्द बनाए जाएंगे और इसी के साथ है जो परीक्षा है जो तय समय पर होने की पूरी की पूरी संभावना आपके सामने आ रही है दोस्तों। दोस्तों यहाँ पर आपको एक जानकारी और दे दूं कि REET के अंदर लगभग सोलह लाख पचास हजार अभ्यर्थियों ने फीस जमा करवाई थी, लेकिन फॉर्म भरे हैं सोलह लाख चालीस हजार तीन सौ उन्नीस विद्यार्थियों ने।
तो इस अनुसार बोर्ड अनुमान लगा रहा है कि REET के अंदर कम से कम साढ़े सोलह लाख अभ्यर्थी हैं जो REET के अंदर जरूर भाग लेंगे। तो दोस्तों ये थी हमारी पहली खबर जिसके अनुसार कि REET के परीक्षा के अंदर है वो आवंटित किए जाएंगे और जल्द ही आवंटित कर दिए जाएंगे। अब बात कर लेते हैं दूसरी खबर की ओर। दूसरी खबर है दोस्तों कि REET परीक्षा है उसके अंदर एक बार दोस्तों चलते हैं न्यूज़ पर। तो REET के अंदर परीक्षा जो साढ़े सोलह लाख अभ्यर्थी शामिल होंगे, इनमें लेवल फर्स्ट और लेवल सेकंड से कितने कितने विद्यार्थी है। तो दोस्तों ये भी न्यूज़ आपके सामने मैं रख देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों, ये न्यूज़ का मेन हेडिंग है लेवल वन, लेवल वन व लेवल टू में नौ लाख से अधिक अभ्यर्थी है जो बैठेंगे दोस्तों, नौ लाख से अभ्यर्थी। यहाँ पर दोस्तों साढ़े सोलह लाख जो फॉर्म लगे हैं वो दोनों लेवलों को लेकर लगाकर लगे हैं, लेकिन दोस्तों अनुमान ये लगाया जा रहा है कि नौ लाख अभ्यर्थी है जो एक परीक्षा, यानी या तो लेवल सेकंड की अगर आप देखते हो या लेवल फर्स्ट की, लेवल फर्स्ट की अगर आप बात करते हो, दोनों को मिलाकर नौ लाख से दस लाख अभ्यर्थी है जो इस परीक्षा के अंदर बैठेंगे दोस्तों। आगे बात करते हैं कि नौ लाख तेरह हजार एक सौ तिरासी, यहाँ पे देखिए दोस्तों आपको न्यूज़ मिल जाएगी, आसानी से देख सकते हो। लेवल वन व लेवल टू दोनों देने वाले अभ्यर्थियों का आंकड़ा नौ लाख तेरह हजार एक सौ तिरासी है दोस्तों, नौ लाख तेरह हजार एक सौ तिरासी है दोस्तों आंकड़ा, और ये आंकड़ा है लेवल वन और लेवल टू देने वाले अभ्यर्थियों का। तो ये दूसरी न्यूज़ थी कि REET के अंदर कुल कितने दोस्तों फॉर्म के आप अगर काउंटिंग करोगे तो उस अनुसार मत चलिए, ये चलिए कि लेवल वन और लेवल टू में मिलाकर कितने फॉर्म भरे गए हैं वो अलग बात होती है। ये देखिए कि कुल जो विद्यार्थी लेवल वन से भी लगाया, लेवल टू से भी लगाया, दो फॉर्म की गिनती हो रही है, लेकिन ये अनुमान लगाइए कि उसका अगर एक ही फॉर्म, क्यों बंदा एक है, एग्जाम दोनों देगा लेकिन बंदा तो एक ही है ना, तो इस प्रकार नौ लाख अभ्यर्थी है जो REET के अंदर बैठेंगे दोस्तों। ये हो गई हमारी दूसरी न्यूज़। एक अंत में आपको इंपॉर्टेंट न्यूज़ दूंगा दोस्तों, वो है reet exam date को लेकर। मैंने परसों भी एक वीडियो बनाकर आप सभी के सामने रखा था, उसी के आधार पर आज न्यूज़ दूंगा। अब चलते हैं दोस्तों तीसरी खबर की ओर। तीसरी हमारी खबर है पच्चीस अप्रैल को आयोजित होगी REET परीक्षा। तो आप सभी को मैं बता देता हूं दोस्तों कि सबसे पहले आप सभी को जानकारी दे दूं मैं कि REET का जो आपके एडमिट कार्ड है REET के, वो आपको अप्रैल महीने के दूसरे सप्ताह यानी चौदह अप्रैल को REET के एडमिट कार्ड आपको मिल जाएंगे दोस्तों। और REET के एडमिट कार्ड आने के बाद आपको दस दिन का समय रहेगा, दस दिन में आप अपनी तैयारी है वो कर सकते हो दोस्तों। कि अभी जिनके ये असमंजस बना हुआ है कि REET नहीं होगी, पच्चीस अप्रैल को नहीं होगी, उनके लिए फिर एक बार मैं बोल देता हूं दोस्तों कि रीट एग्जाम है जो पच्चीस अप्रैल को होनी लगभग फाइनल है। हाँ दोस्तों, आप सभी की ये भी मांग है कि महावीर जयंती है और जैन समुदाय है वो इसकी मांग भी कर रहा है कि रीट एग्जाम है वो पच्चीस अप्रैल को ना हो। लेकिन आप सभी को मैं बताना चाहता हूँ दोस्तों कि एक या दो या तीन दिन आगे पीछे किया जा सकता है रीट एग्जाम को, ये नहीं है कि रीट जून जुलाई में जाएगा। तो दोस्तों इस बात पर आप मेरी, मेरी द्वारा बताई गई इस बात पर एक बार ज़रूर गौर कर लें कि रीट एग्जाम है वो 25 अप्रैल को होना लगभग 100% तय है दोस्तों। तो इसको चलकर ये माने कि आप रीट एग्जाम 25 अप्रैल को होगा और इसको मानकर ही आप अपनी तैयारी है उसको जोर पकड़ा दें दोस्तों। दो महीने आपके सामने है दोस्तों, दो महीने में जितनी तैयारी आप कर सकते हो उतनी तैयारी कर लो दोस्तों। एक अंतिम न्यूज़ और बता देता हूं दोस्तों कि अगर आपने रीट का फॉर्म भरते समय कुछ मिस्टेक, कुछ गलती कर दी है तो दोस्तों अभी एडिटिंग चल रही है, यानी उनके अंदर आप करेक्शन है वो कर सकते हो दोस्तों। 22 से 25 अप्रैल के मध्य समय दिया गया है बोर्ड के द्वारा। अगर आपके फॉर्म में कुछ भी गलती हुई है तो आप उसको क्या कर सकते हो, चेंज कर सकते हो। तो जाइए बोर्ड के साइट पे एक बार अपने फॉर्म को ध्यान से देख लें और अगर कुछ गलती आपको नज़र आती है तो उसको आराम से आप परिवर्तन कर सकते हो दोस्तों। तो दोस्तों रीट एग्जाम के परीक्षा केंद्र बनाने की कवायद तेज कर दी गई है। रीट एग्जाम 14 अप्रैल के दिन आपको एडमिट कार्ड मिल जाएंगे और 25 अप्रैल को रीट एग्जाम होने वाला है। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जो यहाँ पे क्वेश्चनों के वीडियो आते हैं उनके अंदर आप जरूर भाग लें। जय हिंद, जय भारत।